जब भी डायबिटीज़ की बात आती है तो मेरे ख्याल से हर घर घर में ये कॉमन चीज़ होती है। सभी को पता है कि करेला जो है होना ही चाहिए खाने पीने में और करेले के बारे में जितनी बातें करो उतनी कम है। और करेला जो है प्रूवन हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट है कि करेले से आपकी शुगर लेवल्स जो है कम होती है, सभी को पता है। तो जितने भी डायबिटीज़ के पेशेंट हैं मेरे ख्याल से करेले को बहुत महत्व देते हैं। करेले का जूस हो, करेले का चूर्ण हो, एक्सट्रैक्ट हो, कैप्सूल्स हो, पाउडर्स हो, सभी लोग लेते हैं। और करेले के ऊपर तो मेरे ख्याल से मैंने बहुत प्रोग्राम्स दिए भी हैं और ये बहुत अच्छा डिटॉक्स भी है। बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए, क्लींजिंग करने के लिए करेला सहायता करता है। लेकिन इसके साथ में बहुत इंपॉर्टेंट बातें जो होती है वो भी ध्यान में रखनी चाहिए कि करेला जो है हाइपोग्लाइसेमिया करता है, मतलब शुगर लेवल्स कम करता है। तो टाइप वन, टाइप टू डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए मालूम ये करना ज़रूरी है कि करेला अगर आप जाने अनजाने खा रहे हो तो शुगर इतने हद तक भी ड्रॉप हो सकती है कि आपको कोमेटोज कंडीशन भी होगी, डिजीनेस भी होगा। तो करेले के साइड इफ़ेक्ट में हमने देखा हुआ है कि कई पेशेंट्स को कन्वल्जेंस भी आए हैं। तो करेले का इस्तेमाल कीजिएगा, लेकिन उसके साथ में अगर आपका शुगर लेवल ड्रॉप हो रही है तो वो भी आपको साइंस और सिम्टम्स मालूम होने चाहिए कि आपको डिजी फील हो रहा है, वीक फील हो रहा है, पसीने छूट रहे हैं, तो हो सकता है कि ये करेला अगर आप करेले का जूस या एक्सट्रैक्ट आप ले रहे हो वो आपका हद से ज़्यादा हाइपोग्लाइसेमिया कर रहा है। अगर आपको करेले के जूस के बाद में पता जा ये पता चले कि आपको कन्वल्जेंस या तो बॉडी के अंदर स्पैज़म्स आ रहे हैं तो हो सकता है ये करेले का जूस आपको सूट नहीं कर रहा है। तो जब भी करेले का जूस आप लेते हैं या करेले का प्रयोग आप शुगर के लिए डायबिटीज़ के पेशेंट्स खास करके करते हैं तो आयुर्वेदिक सलाह भी साथ में होनी चाहिए। कई बार देखा ये गया है कि करेले का जूस या करेले का इस्तेमाल जो लेडीज़ बच्चा चाहती है और उनमें ये इनफर्टिलिटी ला सकता है। तो एक्सेस करेले का जूस या जिनके खास करके मैं कह सकती हूँ कि अगर आपको बच्चा चाहिए तो करेले का इस्तेमाल ना कीजिए, क्योंकि करेला जो है अच्छा नहीं होता है फर्टिलिटी के लिए। और ख़ास करके छोटे बच्चों में करेले का इस्तेमाल ना करें तो सही रहेगा, क्योंकि वो कई बार जनरलाइज वीकनेस या शुगर लेवल्स भी ड्रॉप कर सकता है। तो करेले के बारे में साइड इफ़ेक्ट्स भी पता करने चाहिए और उसके बाद करेले का सही इस्तेमाल जो है वाइजली करना ज़रूरी है।